और भोपाल से खबर, जहाँ MP के 26 जिलों में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। भोपाल और नर्मदापुरम में सुबह से ही बारिश हो रही है। इंदौर, उज्जैन, शिवपुरी, गुना में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। पन्ना, दमोह और छिंदवाड़ा में भी बारिश हो सकती है। प्रदेश में बारिश का स्ट्रॉन्ग सिस्टम अब एक्टिव हो गया है। प्रदेश में 26 अगस्त तक तेज बारिश की संभावना है। कई जिलों में हल्की बारिश भी हो सकती है। प्रदेश में अब तक सीजन का 80% पानी गिर चुका है, यानी कि पर्याप्त पानी, पर्याप्त बारिश मध्य प्रदेश में हो चुकी है। एक बार फिर से मानसून एक्टिव होगा और तेज बारिश की संभावना जताई गई है। मध्य प्रदेश के बहुत सारे ऐसे जिले हैं जहां पर तेज बारिश की संभावना है। 26 जिलों में तेज बारिश का अलर्ट है। और ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी सूरज लाइव जुड़ चुके हैं, सीधा उनका रुख करते हैं। सूरज, मध्य प्रदेश में एक बार फिर से बारिश का सिस्टम एक्टिव हो रहा है, अभी फिलहाल मौसम विभाग की तरफ से क्या अपडेट है?
देखिए, बिल्कुल मध्य प्रदेश में साइक्लोनिक सिस्टम और एक ट्रफ लाइन जो है वो इस बार मध्य प्रदेश में एक्टिव है और अगले चार दिन तक पूरा प्रदेश भीगता नजर आएगा। खासतौर से राजधानी भोपाल की बात करें तो देर रात से ही रुक रुक कर बारिश हो रही है, जिससे मौसम भी खुशनुमा हो चुका है। बड़े तालाब का ये दृश्य आपको नजर आ रहा है और खासतौर से लगातार पिछले एक हफ्ते से जिस तरीके से बारिश पर ब्रेक लगा हुआ था तो तेज उमस और गर्मी से कहीं ना कहीं लोग परेशान होते नजर आ रहे थे, लेकिन अब एक बार फिर से मानसून एक्टिव होता नजर आ रहा है और यही कारण है कि सुबह के वक्त भी आप देखिए हल्की बारिश और फुहारों के बीच खूबसूरत नजारा दिखाई दे रहा है। खासतौर से भी बात करें तो भोपाल, इंदौर, नर्मदापुरम के अलावा कई जिले ऐसे हैं जहां पर मौसम विभाग ने बारिश का अलर्ट जारी किया है और अगले चार दिन तक पूरे मध्य प्रदेश में ऐसा ही देखने को मिलेगा। खासतौर से यदि हम अशोकनगर, निवाड़ी, टीकमगढ़, पन्ना, दमोह, मंडला की बात हो, बालाघाट, सिवनी, पांढुर्णा, छिंदवाड़ा, आगर मालवा, देवास, सीहोर, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर, तो ये वो जिले हैं जहां पर आज बारिश का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया और लगभग यदि मध्य प्रदेश में बारिश के कोटे की बात करें तो अच्छी फीसदी बारिश हो चुकी है, लेकिन अभी भी आने वाले समय में जिस तरीके से अलग-अलग जो साइक्लोनिक सिस्टम एक्टिव हो रहे हैं मध्य प्रदेश में, उसके चलते एक बार फिर से तेज बारिश का दौर शुरू होगा। लेकिन फिलहाल चार चार दिन यानी कि 26 तारीख तक लगातार मौसम में परिवर्तन देखने को मिलेगा और कई जिले ऐसे हैं जहां पर मौसम विभाग ने भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। खासतौर से हमने देखा कल भिंड की बात हो या आसपास के क्षेत्र की बात हो तो लगातार तेज बारिश से कुछ ऐसी घटनाएं भी सामने निकल कर आ रही हैं कि जल बहाव, जल भराव जैसी स्थितियां भी बनी। रायसेन में तेज देर रात तेज बारिश हुई तो पूरे मध्य प्रदेश में 26 जिले यानी आधा मध्य प्रदेश भीगता हुआ नजर आएगा।
जी।
अगले चार दिन तक मध्य प्रदेश में बारिश का मौसम एक्टिव रहेगा।
हम्म बिल्कुल सूरज, और इसके अलावा मौसम विभाग ने यह जानकारी भी दे दी है कि 80% तो बारिश हो चुकी है, यानी कि मध्य प्रदेश में पर्याप्त बारिश हो चुकी है, जो कि किसानों और किसानी के लिहाज से बहुत अच्छी है।
सर।
बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियां हम तक साझा करने के लिए सूरज।